हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learn with Sarina पर। आज हम सोल्व करने जा रहे हैं HTET PGT chemistry का प्रीवियस ईयर एग्जाम। एग्जाम जो है वो 2022 का है। देखिए, इस एग्जाम का हम फर्स्ट क्वेश्चन देखने जा रहे हैं। क्वेश्चन आपके पास में क्या है वो आप देखेंगे और इसको ट्राई करें, सोल्व करें साथ साथ और फिर अपने आंसर्स मैच करें। जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेते हैं उतना बेनिफिट होता है। देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास में है, Wilson disease cause accumulation of which metal in the liver, kidney and brain. Liver, kidney और ब्रेन में, ठीक है, विल्सन डिजीज होता है वो किस मेटल के अकोमुलेशन की वजह से होता है? तो आप सबको पता है कि जो विल्सन डिजीज होता है वो आपके पास जब किडनी, लीवर, ब्रेन और आप कह सकते हैं आई में जब कॉपर मेटल की अधिकता हो जाती है तब ये डिजीज हमें होता है। तो ये आपके पास में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था। अगर मैं सेकंड की बात करूं आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है हमारे पास, देखिए, रिएक्शन विद विच, 92 कह सकते हो आप इसे, reaction with which of the following reagent give benzaldehyde from toluene. क्या चाहिए हमें टोलिन से? क्या चाहिए? बेंजल्डिहाइड चाहिए। आपके पास में ये रिएक्शन आ रही है। टोलिन क्या होता है हमारे पास? मिथाइल बेंजीन, ठीक है, और इससे हमें क्या चाहिए? बेंजल्डिहाइड चाहिए। ये पूछ रहा है। ये एक बहुत ही फेमस नेमिंग रिएक्शन है जिसका हमारे पास नाम होता है, जिसे हम बोलते हैं इटार्ड रिएक्शन। ये आपके सामने इटार्ड रिएक्शन है, ठीक है, और ये आपको देती है। तो किस रिएजेंट की प्रेजेंस में होता है ये? क्रोमाइल क्लोराइड। तो इसका आंसर आपके पास में हो जाएगा आंसर नंबर फर्स्ट। देखिए इसको मैं आपको थोड़ा सा और बता देती हूँ, इसके सॉल्यूशन को आप थोड़ा सा डिटेल में अगर आप देखेंगे तो मैं आपको वो भी बता देती हूँ। देखिएगा आपके सामने क्वेश्चन ये रहा। देखो 91 की थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन है यहाँ पर, वो आपके सामने क्या है वो आप देख लेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे विल्सन डिजीज़ क्या होता है, कॉपर की अधिकता की वजह से होता है। ये होता है कि एक्चुअल में इस डिजीज़ में mutation in the Wilson disease protein AT PTB gene के अंदर ये प्रॉब्लम आ जाती है। अब देखो क्वेश्चन 92 क्या कह रहा था कि आप टोलिन से बेंजल्डिहाइड कैसे कन्वर्ट करेंगे। मैंने बोला एक बहुत ही फेमस रिएक्शन है इटार्ड रिएक्शन। ये कुछ एग्जाम्स में ऐसे आई हुई है कि which one of the following is Etard reaction, ये भी आ सकता है। तो आप इसमें टोलिन से बेंजल्डिहाइड बनाते हैं in the presence of chromyl chloride, ये रहा आपके पास में। और आप इसमें ये भी कह सकते हैं क्रोमिक एनहाइड्राइड, एसिटिक एनहाइड्राइड की प्रेजेंस में एसिडिक हाइड्रोलिसिस करवा सकते हैं। इसमें इंटरमीडिएट क्या बनता है, तो इंटरमीडिएट बनता है ब्राउन कलर का क्रोमियम कॉम्प्लेक्स। ये हमारे पास में यहाँ पर इंटरमीडिएट बनता है, जो कि आपको ध्यान में रखना है। अगर हम उसके ऑप्शन को देखें तो उस ऑप्शन में डायबल एच भी है, तो मैं थोड़ा सा आपको डायबल एच के बारे में बता देती हूँ। जो डायबल एच आपके पास में होता है उसकी फुल फॉर्म क्या है, डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड। ये एक माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट है और ये हमें क्या देता है, ये हमें हाइड्राइड आयन देता है, एच नेगेटिव आयन प्रोवाइड करता है। ये करता क्या है, ये आपके पास में नाइट्रिल हो गया, कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया, एसिड क्लोराइड हो गया, एस्टर हो गया, इन सबको कन्वर्ट करके किस यूनिट में कन्वर्ट कर देता है, तो ये आपका इन सबको एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देता है। ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या आता है, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्वेश्चन इन दो से ज़्यादा आते हैं। नाइट्रिल और अगर एस्टर को आपको कन्वर्ट करना है एल्डिहाइड में तो किस रिएजेंट का यूज़ करेंगे, तो डायबल एच की बात करेंगे। पोटेशियम डाइक्रोमेट भी हमारे पास ऑप्शन में है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, जैसा कि हम सब जानते हैं। ये हमारे पास में बात थी। अब अगर मैं आपके सामने बात कर लूँ तो हमारे पास में आता है कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है पेपर का उसको देख लेते हैं, तो वो हमारे सामने क्या होगा।
तो देखिएगा ये क्वेश्चन नंबर 92 था, इसकी हमने बात कर ली। और इसी के अगर मैं ऑप्शन को डिस्कस करना चाहूँ तो आपके सामने जो फोर्थ ऑप्शन है ये क्या है, ये आपके पास में फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन है। अगर आपको ध्यान हो क्या है ये, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन रिएक्शन है। इसमें असाइल ग्रुप बेंजीन के ऊपर अटैच हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में आता है। तो ये चारों ऑप्शन हमने डिस्कस कर लिए हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है, question number 93, what will be the E naught cell for the following reaction. आपको हाफ सेल रिएक्शन दे रखी है, इसके लिए ई नोट सेल पूछ रहा है। हम सब जानते हैं कि जो ई नोट सेल होता है वो हमारे पास में क्या होता है। देखिए ई नोट सेल जो होता है वो हमारे पास में होता है ई कैथोड माइनस में ई एनोड। कैथोड बोलें तो रिडक्शन और एनोड बोलें तो ऑक्सीडेशन, जिसकी ई नोट की वैल्यू, अब देखिए दोनों रिडक्शन की फॉर्म में इक्वेशन लिखी गई है, जिसके ई नोट की वैल्यू कम होती है उसका क्या होता है हमारे पास में ऑक्सीडेशन होता है। ऑक्सीडेशन कहाँ होता है, एनोड पे होता है। और जिसका ई नोट की वैल्यू ज़्यादा है उसका क्या होता है, रिडक्शन, और रिडक्शन हमारे पास कहाँ होता है, कैथोड पे होता है। तो हम यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे। कैथोड के हमारे पास में वैल्यू कितने, जीरो पॉइंट सेवन सेवन माइनस में एनोड की कितने, जीरो पॉइंट सेवन सिक्स। जब आप ये माइनस की वैल्यू है, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो zero point seven seven plus zero point seven six करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा one point five three volt. Option number two is the correct answer. तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपके पास में वो क्या है, deficiency of the following vitamin causes increasing blood clotting time. Deficiency of which of the following vitamins causes increase blood clotting time. तो आंसर क्या आएगा, विटामिन, विटामिन के, विटामिन के। अब देखो विटामिन ट्वेल्व को भी देख लो, विटामिन ट्वेल्व का केमिकल नेम क्या होता है, साइनोकोबालामिन। और इसमें कौन सा मेटल होता है, अगर हम बात करें तो इसमें कौन सा मेटल पाया जाता है, कोबाल्ट मेटल होता है इसमें। ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी पूछा जा सकता है। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में क्या रहा है, 95। देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सामने। क्या कह रहा है, आपके पास में प्रोपाइन है, ठीक है, और आपने इसको मर्क्यूरिक सल्फेट कह दो, इसकी प्रेजेंस में एसिडिक मीडियम में रिएक्शन करवाया है तो क्या बन रहा है, बात हो रही है ये। तो देखिएगा अगर हम इसकी बात करें तो इस रिएक्शन में ए क्या होगा ये पूछ रहा है। तो आपके पास में ए की अगर मैं बात करूं तो ये हमारे पास होगा प्रोपेनोन और हम इसको बोल देते हैं एसीटोन। क्या बोल देते हैं, एसीटोन। इसकी प्रेजेंस में जब हम रिएक्ट कराएंगे, पहले अगर ये ऐड करेगा तो अल्कोहल बनेगा, उसके बाद में कीटोन बन जाएगा। चलो इसकी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दिखा देती हूँ, थोड़ा आप ध्यान से देखेंगे। इसके एक्सप्लेनेशन को भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ कि ये कैसे और इसने क्या काम किया है। तो देखो ये रहा आपके पास में क्वेश्चन नंबर 95 का सोल्यूशन, आप बड़े ही ध्यान से देखेंगे, ठीक है। क्या कह रहा है आपके पास में, ये था हमारे पास में प्रोपीन, जो हमने प्रोपीन को रिएक्ट करवाया, ठीक है, तो ये मार्कोनिक रूल को फॉलो करता है और उसमें क्या ऐड होगा, वाटर ऐड होगा, ठीक है। और अगर वाटर ऐड होगा इसको हमारे पास में, तो वाटर ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन रिएक्शन भी बोलते हैं इसे। वाटर ऐड होगा, मार्कोनिक रूल को फॉलो करेगा, तो negative part goes through that carbon which have less number of hydrogen atom, तो OH हमारे पास यहाँ आ गया। एक और मोल होगा तो ये आपके पास कन्वर्ट होगा, क्या बना देगा, एसीटोन बना देगा। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 96। अब इसकी बात करते हैं enzyme plus substrate, enzyme substrate, enzyme substrate बना फिर पी बना। कह रहा what is the concentration of enzyme substrate complex by applying steady state approximation. Question आ गया एसएसए से, स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन। देखिएगा इस क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये आपके पास में सबसे फर्स्ट स्टेप है, इसमें इक्विलिब्रियम है। जहाँ इक्विलिब्रियम होता है वो क्या होता है, फास्ट स्टेप होता है। और इसका मतलब ये जो सेकंड स्टेप होगा हमारे पास, ये क्या होगा, स्लोएस्ट स्टेप माना जाएगा। तो अगर हमें रेट कैलकुलेट करना है तो हम इस रिएक्शन से कैलकुलेट करेंगे। लेकिन हमारे से इसने क्वेश्चन में क्या पूछा है, हमारे से इसने क्वेश्चन में पूछा है कि concentration of enzyme substrate complex. बड़े ध्यान से देखिएगा, it means ये हमसे क्या पूछना चाह रहा है, तो देखिएगा ये हमसे पूछना चाह रहा है कि जो एंजाइम सबस्ट्रेट है ई एस, इसकी कंसंट्रेशन क्या होगी, इसकी वैल्यू पूछ रहा है हमसे। चलो अप्लाई करते हैं, मैं आपको इसका सॉल्यूशन जो है वो दिखाती हूँ। देखो मैंने सोल्व इसलिए किया है कि आपको ज़्यादा टाइम ना लगे, क्योंकि एग्जाम में हम भी चाहते हैं कम समय में ज़्यादा काम हो। तो देखिएगा ये आपके सामने क्वेश्चन था, जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि हमारे पास में एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स जिसमें इक्विलिब्रियम हो वो हमेशा फास्ट होता है, ये स्लोएस्ट स्टेप है। रेट हम लिखेंगे तो स्लोएस्ट स्टेप से लिखेंगे तो हम ऐसे लिख देंगे। लेकिन अब मेरी बात सुनिएगा, एसएसए में क्या होता है, एसएसए को जब हम यूज़ करते हैं, एसएसए कहता है rate of formation is equal to rate of disappearance. तो देखिएगा एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बन कहाँ रहा है, बन कहाँ रहा है, स्टेप वन में यहाँ बन रहा है, तो इसका रेट ऑफ फॉर्मेशन लिख दो। रेट ऑफ डिसअपियर, डिसअपियर कहाँ हो रहा है, ये इस रिवर्स रिएक्शन में भी डिसअपियर हो रहा है और इस रिएक्शन में भी डिसअपियर होकर क्या बन रहा है, प्रोडक्ट बन रहा है। तो इन दोनों को हम ऐड कर देंगे। जब हम इन दोनों का रेट लिख के ऐड करेंगे और हम ई एस की वैल्यू निकालेंगे तो आपके सामने ये जो आंसर है ये आपके सामने आ जाएगा। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। तो ये आपको एसएसए अप्लाई करते वक्त यही ध्यान रखना होता है, क्या rate of formation is equal to rate of disappearance. अब देखिएगा हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन क्या कहता है, ये 96 क्वेश्चन था। चलो क्वेश्चन नंबर 97, क्वेश्चन नंबर 97 आपके सामने कह रहा है कि जब हम इसकी रिएक्शन करवाएंगे डायबाल एच के साथ तो क्या बनने वाला है। देखो आप एक चीज़ देख पा रहे हो, आपके पास में बार बार रिएजेंट आ रहे हैं, रिएजेंट के फंक्शंस आ रहे हैं या नेमिंग रिएक्शन आ रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है। डायबाल एच और एच टू, मैंने इसके बारे में आपको बता ही दिया कि ये माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट है। मैंने कहा भी था कि ये साइनाइड और एस्टर के केस में आएगा, तो देखो यहाँ साइनाइड है। अगर आप क्वेश्चंस के ऑप्शंस को डिटेल में पढ़ते हो तो आपको चीज़ें बेहतरीन हो जाती हैं, ठीक है। डायबल एच है, ये माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट है, हाइड्राइड आयन देगा, मैं आपको बता चुकी हूँ। तो ये आपके पास में क्या बना देगा, साइनाइड, साइनाइड को रिड्यूस करेगा, ये डबल बॉन्ड को रिड्यूस नहीं करेगा, ये ध्यान में रखना। तो इसका मतलब ये दोनों ऑप्शन तो हो ही नहीं सकते, डबल बॉन्ड तो आएगा ही आएगा। और ये साइनाइड को रिड्यूस करके भी किसमें बदलेगा, मैंने आपको बताया एल्डिहाइड में, ना कि कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर टू, ये आपके सामने करेक्ट आंसर हो गया जो मैं आपको पीछे वाले क्वेश्चन में बता चुकी हूँ। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number ninety eight. Which among the following compound has the highest order of reactivity in nucleophilic addition reaction. थोड़ा सा आप सोचिएगा, आपको न्यूक्लियोफाइल ऐड करना है किसी भी रिएक्शन पर। जब न्यूक्लियोफाइल ऐड करना है, न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, इलेक्ट्रॉन रिच। तो जिस स्पीसीज पर ये अटैक करेगा वो क्या होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो जो भी कंपाउंड ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, देखो बेंजल्डिहाइड, पैराटोलेंडिहाइड, तो इसमें टोलिन आ गया, ये इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होता है, एसिटोफिनोन भी नहीं। तो आंसर क्या आएगा, पैरा नाइट्रो बेंजल्डिहाइड, क्योंकि नाइट्रो जो होता है इलेक्ट्रॉन विड्रोइंग ग्रुप होता है।
तो ये इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर जनरेट कर देगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 99, ठीक है, जो हम देखेंगे which of the following gives entropy change of an ideal gas for isobaric process. ध्यान से सुनिएगा क्या पूछा आपसे क्वेश्चन में, एंट्रोपी चेंज पूछा है आइडियल गैस के लिए, किसके लिए, आइसोबारिक प्रोसेस के लिए। देखिएगा आइसोबारिक प्रोसेस क्या होती है, जिसमें प्रेशर क्या होता है, कांस्टेंट होता है, और चेंज इन प्रेशर क्या होता है, जीरो होता है, इसको आइसोबारिक प्रोसेस बोलते हैं। एंट्रोपी चेंज बोलें तो क्या पूछा इसने, डेल्टा एस, तो इसका आंसर क्या आएगा, delta S is equal to C P ln T two by T one, क्योंकि आइसोबारिक प्रोसेस था। उसके बाद देखिएगा question number hundred and most important question, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसको कहूँगी क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें मिला करके आपसे पूछी गई है। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर हंड्रेड क्या कह रहा है, बेंजाइल अल्कोहल है आपके पास, इसमें एच बी आर ऐड करोगे तो क्या बनेगा, पोटेशियम साइनाइड ऐड करोगे तो क्या बनेगा, उसका पार्शियल हाइड्रोलिसिस करोगे तो क्या बनेगा, और जब इसमें N A O B R add कर दोगे तो क्या बनेगा। देखो यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता देती हूँ, एन ए ओ बी आर बोलें तो क्या, N A O H plus में, ठीक है, के बी आर, और इसको हम नाम देते हैं, बहुत ही एक फेमस रिएक्शन है होफमान ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन, अगर आप लोगों ने पढ़ी हो तो, तो ये आपके पास में आ जाता है। चलो हम बात करते हैं कि इससे क्या बनेगा, थोड़ा सा क्वेश्चन को मैं डिटेल में बताती हूँ, तो देखिएगा आपके पास में कि इसमें क्या होने वाला है। चलो ये रहा आपके पास में क्वेश्चन, ठीक है, बड़े ही ध्यान से देखेंगे इसे, क्वेश्चन क्या कहता है इसकी बात कर लेते हैं हम। तो क्वेश्चन हमें कहता है आपके पास में है बेंजाइल अल्कोहल, तो ये रहा देखो बेंजाइल अल्कोहल, एच बी आर के साथ रिएक्शन करवाओगे, ठीक है, एस एन वन मैकेनिज्म हो रहा है, ठीक है, मा-, इस आपके पास में ओ एच और एच वाटर रिमूव हुआ, क्या बन गया, B C H two benzyl bromide बन गया। पोटेशियम साइनाइड के साथ रिएक्शन करवाया तो ये बन गया हमारे पास में बेंजाइल साइनाइड। पार्शियल हाइड्रोलिसिस करवाओगे, ध्यान रखना जब आप पार्शियल हाइड्रोलिसिस कराओगे तो यहाँ पर अमाइड बनेगा, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करवाओगे तो यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा। तो पार्शियल हाइड्रोलिसिस करवाया तो क्या बना, टू फिनाइल एसिटा अमाइड बन गया। जब हमने इसको एन ए ओ बी आर बोल दे या N A O H K B R बोल दे, मैंने आपको बोला बहुत ही फेमस रिएक्शन है होफमान ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन, इसमें क्या होता है, इसमें कार्बन कम हो जाता है, ठीक है, डिग्रेड होना मतलब डिक्रीज होना, ठीक है। और ये आपके पास में क्या बन गया, फिनाइल मिथेन अमाइन। आपको इसी फॉर्म में ऑप्शन दे रखा है फिनाइल, ठीक है, मिथेन अमाइन, ये आपके पास में बना है। तो देख लेते हैं हमारा कौन सा आंसर है उसका, ये फिनाइल मिथेन अमाइन। चलो देखते हैं, phenyl methane amine option number two. तो ये आपके सामने बात थी, ऑप्शन नंबर टू की बात हो रही है, ठीक है। तो हमने करेक्ट करके मैंने आपको बता दिया। I hope आपको ये मेरी जो है बात समझ में आई होगी। आज हमने 91 से लेकर 100 तक 10 क्वेश्चन कर लिए। अगर आपका कोई सजेशन तो आप बता सकते हैं। Thank you so much, पढ़ते रहिए।